एक भारत श्रेष्ट भारत भाषा संगम यहां हमारे देश और समाच की खुबसूरती है आपकी कक्षा में आने वाले बच्चे भी ऐसे पारिवारिक या सामुदाईक परिवेश से आ सकते हैं जहां एक से ज्यादा भाषाएं बोली जाती हों संभावना ये भी है कि स्कूल में इस्तिमाल होने वाली भाषा बच्चों के परिवेश में मौजूद ना हो इस सामाजिक सच्चाई को स्कूल में उचित स्थान मिलना जरूरी है इन्ही विविदताओं का सम्मान करते हुए और उन्हें आपस में जोड़े रखने के लिए एक भारत, श्रेश्ट भारत के अंतरगत भाषा संगम कारिक्रम की परिकल्पना की गई है भाषा संगम हमारे सम्मिधान की आठवी अनुसूची में नहित भारतिय भाषाओं से विद्यार्थियों को परिचित करवाने और बहु भार्षिक्ता के प्रती जागरूख करनी की ओर एक पहल है इसके फलस्वरूप विद्यार्थी न केवल बहु बहु भार्षिक्ता के प्रती जागरूख होंगे बलकि उस भाषा का इस्तिमाल करने वाले लोगों के सामाजिक वसांस्कृतिक व्यभारों और संदर्भों को भी समझ पाएंगे भाषा संगम के उद्देश्य भारत के सम्विधान की आठ्मी अनुसूची में नहित सभी 22 भारतिय भाषाओं से विद्यार्थियों को परिचित करवाना सभी भाषाओं के प्रती आदर और संमान को बढ़ावा देना विद्यार्थियों को इन भाशाओं के मात्हम से देश की अनूठी सांस्कृतिक छटाओं और व्यवहारों के समी प्लाना भाशा संगम की शुरुवात में विद्यार्थियों को अलग-अलग भाशाओं के पाँच वाक्य सीखने के मौके दिये गए फलस्वरूप विद्यार्थियों में इन भाशाओं को विस्तार से जानने की और इन भाशाओं को बोलने वाले लोगों के सांस्कृतिक, सामाजिक वभाशिक व्यवहार को जानने समझने की जिग्यासा बढ़ी। इसलिए विद्यार्थियों को 22 भाशाओं में लगभग 100 वाक्यों के गुच्छे सीखने के लिए दिये जा रहे हैं। इन वाक्यों से परिचित कराने से पहले एक अपेक्षित माहौल बनानी की जरूरत होगी, जिससे दूसरी भाशाओं को सीखने में सुगमता और सहजता आ सके। हमारा विश्वास ये है कि विद्यार्थी इन ही वाक्यों तक सीमित न रहकर आगे बढ़ें। ये कारिक्रम राज्यों वकेंद्र शासित प्रदेशों के विद्यालेई शिक्षा विभाग द्वारा संचालित किया जाएगा। इस कारिक्रम में सम्विधान में दी गई सभी 22 भाशाओं का समावेश किया गया है। इस कारिक्रम के अंतरगत बाईस भारतिय भाशाओं में सरल वा सामान्य रूप से इस्तमाल होने वाले छोटे-छोटे वाक्य तैयार किये गए हैं, जिन्हें सभी विद्यार्थियों के साथ एक पुस्तिका के रूप में साजह किया जाएगा. पुस्तिका के प्रस्तुती वरूप रेखा इस पुस्तिका में दिये गए वाक्य समवाद शैली में बने हैं. ये वाक्य विद्यार्थियों के लिए प्रासंगिक एवं दैनिक जीवन से संबध विश्यों पर आधारित हैं. पहले मूल भाशा में, रोमन लिपी में, फिर देवनागरी लिपी में, और फिर उसका हिंदी अनुबाद वा अंग्रेजी अनुबाद दिया गया है. इन विश्यों पर आधारित वाक्यों को सीखने, समझने और अभ्यास करने के लिए 20 कार्य दिवस प्रस्तावित किये गए हैं. प्रतियक विश्य और उसके अंतरगत आने वाले वाक्यों के लिए दिनों का निर्धारण सुझाया गया है. यदि किनी दिनों में वाक्यों की संख्या अधिक है, तो उनके अभ्यास के लिए आवशक्ता अनुसार दिनों की संख्या बढ़ाई जा सकती है. आपचारिक रूप से इस पुस्तिका के इस्तिमाल के लगभग एक माह पहले उप्यूक्त परिवेश बनानी के प्रक्रिया शुरू की जा सकती है. अभीष्ट उदेश्य की प्राप्ति के लिए इस प्रक्रिया को अभ्यास के द्वारा आगे के महीनों में भी दोहराया जा सकता है. इस परियोजना के दस्तावीजी करण के लिए और विद्यालेयों को प्रोचसाहित करने के लिए कुछ सुझाव हैं, जैसे विद्याले, विद्यार्थियों की प्रमुख वद्यानिक गतिविधियों के चाया चित्र और विडियो तयार कर अपलोड करेंगे. राज्य व केंद्र शासित प्रदेशों के विद्यालेय शिक्षा विभाग, DEO और BEO भी इन गतिविधियों की तस्वीरें और विडियो राज्यस्तर, जिलास्तर या ब्लॉक व संकुल स्तर पर अपलोड कर सकते हैं. शिक्षा मंत्राले, भारत सरकार के स्कूल शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के द्वारा अपलोड की गई अथ्वा भेजी गई तस्वीरों और विडियो के आधार पर सर्वश्रेष्ट विद्याले, सर्वश्रेष्ट ब्लॉक, सर्वश्रेष्ट जिला, सर्वश्रेष राज्य वकेंद्र शासित प्रदेश का चयन कर उन्हें पुरस्कृत किया जाएगा। यदि कुछ विद्यार्थी अन्य भाषा बोलना और पढ़ना लिखना जानते हैं, तो उन्हें पढ़ने के लिए और दूसरों को पढ़ना लिखना सिखाने के लिए प्रोचसाहित किया जाएगा। इसी प्रकार यदि कोई शिक्षक, अभिभावक, सरकारी कर्णचारी या कोई अन्य उस भाषा को पढ़ सकते हों, तो उन्हें उन वाक्यों को पढ़ने के लिए आमंत्रित किया जाएगा। प्रस्तावित पुस्तिका और उससे संबंधित गतिविधियां अर्थपूर्ण और रोचक माहौल में आयुजित की जानी चाहिए, ताकि बच्चे सीखी जाने वाली भाषा का इस्तिमाल रोजाना की आपसी बाचीत में करने की कोशिश करें। ऐसा करने में कुछ हसी मजा का महौल भी बन सकता है। शिक्षत भी बच्चों के साथ इस बाचीत में शामिल हो। प्रस्तावित गतिविधियां यहां 12 विभिन विश्यों पर लगभग 100 वाक्य दिये गए हैं। राज्य या विद्याले किसी भी दूसरे राज्य की भाशा, बोलने और अभ्यास के लिए चुन सकते हैं। यह बाचीत प्राताह कालीन सभा में की जाएगी। विद्यार्थियों को इन वाक्यों पर पोस्टर तयार कर, उन्हें विद्यालेयों में लगाने के लिए प्रोचसाहित किया जाएगा। विद्यार्थियों को प्रोचाहित करने के लिए अध्यापक गण उसी भाषा में बच्चों को संभोधित करेंगे और उनसे बाच्चीत करेंगे विद्यार्थियों को इस बात के लिए भी प्रोचसाहित किया जाएगा कि घर पर परिवार के सदस्यों के साथ इन वाक्यों को साज़ा करें इस कारिक्रम से संबंधित अन्यगति विधियों का आयोजन विद्याले अपने स्थर पर कर सकते हैं इन भाशाओं के लोग गीतों, प्रचलित गाने, खेल गीत, कविताओं का इस्तमाल इस भाशा के प्रती रुज्ञान उत्पन करने के लिए कर सकते हैं। भूगोल, भाशा, इतिहास, पर्यावरन अधेयन आदी विशय पढ़ाते समय, ये समवाद, ववाक्य, समुचित स्थान पर यथा संभव उपियोग में लाए जा सकते हैं, क्यूंकि ये समवाद बच्चों के लिए प्रासंगिक विशयों पर आधारित हैं। भाशा संगम एक ऐसा कारिक्रम है, जो विद्यार्थियों को देश के राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों और उनमें समाहित, सांस्कृतिक, भाशिक विविधिता को समझने का अफसर देगा। ये कारिक्रम आपसी समवाद की एक पहल है। आपके स्कूल में ये कारिक्रम सुचारों रूप से चल सके, उसके लिए आप कुछ तयारी इस तरह से कर सकते हैं। विद्याले प्रमुक स्कूल के सभी अध्यापकों के साथ इस कारिक्रम से जुड़ी सामगरी को जरूर पढ़ है। पढ़कर उस पर चर्चा हो और कारिक्रम के हर पहलू पर बात चीत हो। ये कारिक्रम बहु भार्शिक्ता की समझ पर टिका है। इसलिए इस पर साजा समझ बनाना बेहत जरूरी है। अभिभावकों की साजेदारी इस कारिक्रम में जरूरी है। शिक्षक अभिभावक संग की मीटिंग के जरिए अभिभावकों को इस कारिक्रम से परिचित करवाएं और उन्हें अपने विचार और सुझाव रखने को कहें। इस कारिक्रम की सफलता के लिए जरूरी है कि स्कूल में सभी अपनी जिम्मेदारी जानते हों। कक्षा चार से आठ तक पढ़ाने वाले शिक्षकों में से एक मुख्य समन्वयक की जिम्मेदारी ले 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 और दो तीन शिक्षक सहसमन्वयक की भूमिका में मदद कर सकते हैं। भाशा संगम के लिए तैयारी। कक्षा में माहौल बनाना। ये कारिक्रम बच्चों के अनुभव क्षेत्र में एक ऐसी भाशा लेकर आ रहा है, जो शायद आपके स्कूल के बच्चों ने कभी न सुनी हो। हो सकता है भाशा का नाम सुना हो, पर भाशा सुनने का कभी मौका न मिला हो। ये भाशा अपरिचित तो लगी सकती है, इसकी द्भनिया, वाक्यों का उतार चढ़ाव, ये सब भी एक नया पन लिये सुनाई देंगे। बच्चों और खुद के कानों को इस भाशा की आवाजों और उच्चारणों की आदत डालनी होगी। इसके लिए आप महीने भर का समय लें और इस समय में भाशा को सुनने का मजा लें। इस मजे में भाशा से दोस्ती हो पाएगी। सरल और सहज महौल जिसमें भाशा के कुछ खेल, गीतों, जन मानस में छाय लोग गीतों, बच्चों के लिए उप्युक्त फिल्मी गानों का भरपूर इस्तमाल हो। पहेलियां और चुटकुले पीछे ना रह जाएं, खास कर वो जिन में ध्वनियों वर शब्दों का खेल हो। कुछ साधन सामगरी तो आप तक पहुँच ही जाएगी, पर इंटरनेट का भी सहारा लें। सुने, सुनाएं, गाएं, गुनगुनाएं, खेलें। आपके उत्साह और आपको आ रहे आनंद से बहतर साधन सामगरी असल में कुछ भी नहीं है। इसमें आपको कक्षा में बहुत समय देनी की जरूरत भी नहीं है। दिन में दो-दो बार 10-15 मिनट काफी होंगे, बस आपकी तयारी पूरी रहे। ऐसा समय अच्छा हो सकता है जब बच्चे दिमागी कवायत से ठक गए हों, या फिर खाने से ठीक बाद के 10-15 मिनट, या फिर घर जाने से पहले। ये पूरी कोशिश केवल कानों को नई भाशा सुनने के लिए अभ्यस्त करने की है और उसमें आनंद लेने की। इसे आप आप चारिक्ता से दूर रखें। इस महीने में बच्चों को किसी भी तरह से पर्खा ना जाए। इस दौरान आपको कुछ ऐसे स्रोतों की जरूरत पढ़ सकती है जिससे कक्षा में नई भाशा सीखने का महौल बन सके। ऐसे कुछ स्रोत जहां आपको विभिन भाशाओं में सामगरी मिल सकती है। राष्ट्रिय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षन परिशद नई दिल्ली। राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षन परिशद। जिलो के मंडल शिक्षा एवं प्रशिक्षन संस्थान। सांस्कृतिक संदर्भ, एवं प्रशिक्षन केंद्र, चिल्रन फिल्म सोसाइटी और नाशनल बुक ट्रस्ट, सीखने की प्रक्रिया, बच्चों की प्रतिक्रियाएं जब एक ऐसी भाषा बच्चों के कानों में पड़ेगी, जो उन्होंने पहले नहीं सुनी, तब बच्चों की प्रतिक्रियाएं अलग-अलग तरह की होंगी हो सकता है कुछ बच्चे शुरुवात में कोई दिल्चस्पी न दिखाएं, हो सकता है कुछ को अटपटी लगे, कुछ को मज़ेदार लगे और कुछ इसका मजाग भी उड़ाएं हमें सभी तरह के प्रतिक्रियाओं के लिए तयार रहना होगा हम जितने सम्मान, दिल्चस्पी और उत्साह के साथ इस भाषा के साथ बच्चों का परिचय करवाएंगे, बच्चों का रवय्या भी भाषा के प्रति वैसा ही विक्सित होगा रचनात्मक आकलन आकलन की समय इस खयाल को जहन में रखना मददगार होगा कि कारिक्रम का उद्देश्य बच्चों को भाषा सिखा देना नहीं है बीस दिनों में ये संभव भी नहीं संबंधित भाषा के ये वाक्य बच्चों को उस भाषा को सुनने का संदर्भ देते है ये कारिक्रम इन बाक्यों को यांत्रिक रूप से रटा देने का उद्देश भी नहीं रखता कारिक्रम के दौरान अगर अपनी भाशा से अलग भाशा के प्रती हमारे रवये में एक बदलाव आने लगे तो ये इस कारिक्रम की सफलता का संकेत होगा बच्चों में ये समझ बन पाएं कि देश और संसार में अनेक भाशाएं हैं और ये भाशाएं उतने ही सक्षम और सुन्दर हैं जैसे कि उनकी भाशा भाशाओं के प्रती प्रेम और आदर इस समझ से ही पनप सकता है हमारे आकलन के तरीके भी इस समझ को पहचाने ये जरूरी है आकलन का संदर्भ ऐसा ही हो जिसमें बच्चे भाशा के इस्तिमाल का आनन्द ले सके 20 दिन के केंदरित भाशा कारिक्रम के दौरान बच्चों के प्रतिक्रियाओं, भागिदारी और उत्सा का आप अवलोकन करें आप अपनी टिपणियों को एक नोटबुक में दर्ज करते रहें अगर आपने महीना भर कक्षा में नई भाशा के लिए माहौल बनाया है, तो अवलोकन करना मुश्किल नहीं होगा आकलन आप तीन स्तरों पर कर सकते हैं कक्षा में, समूख या जोडों में, हर बच्चे का कारिक्रम के संदर्भ में सुझाए गए इन वाक्यों के आधार पर बच्चों का आकलन संबंधित भाशा के अलग-अलग पहलूँओं पर किया जा सकता है वाक्यों को कई विशेवस्तूओं में बांधा गया है इस तरह से हर विशेवस्तू बाच्चीत का एक सुद्रण संदर्भ देती है ऐसे ही कुछ प्रशन भाशा के अलग-अलग पहलूँओं पर केंद्रित है संबंधित भाशा की ध्वनिया, उसके शब्द, संदर्भ में शब्दों का अर्थ, कुछ मुख्य शब्दों को पहचान कर संदर्भ का अनुमान लगा पाना, संदर्भ में प्रशन पूच पाना, जैसे पहलू आकलन में शामिल हूँ ध्यान दे कि ये आकलन किसी भी तरह से बच्चों की स्मरण शक्ती की जाच नहीं है, वैसे ही शुद्ध उच्चारण पर ज्यादा बल नहीं देना चाहिए, क्यूंकि किसी भी भाशा के उच्चारण में प्रांतिय प्रभाव, स्वाभाविक है प्रशन एक, क्या बच्चा सम्मंधित भाशा के बाक्यों को अन्य भाशाओं के बाक्यों से अलग सुन पाता है? प्रशन दो, क्या बच्चा सुझाई गए इन बाक्यों में से सुनकर विशे वस्तु का अनुमान लगा पाता है? प्रश्न तीन, क्या बच्चा सुझाई गई विशेवस्तूओं पर केंद्रित बादचीत के मुख्य शब्दों का अर्थ बता पाता है? प्रश्न चार, क्या बच्चा संबंधित भाशा में पूछे गई प्रश्न का जवाब दे पाता है? प्रश्न पाँच, सुझाई गई विशेवस्तूओं में से संदर्भ बताने पर क्या बच्चा संबंधित भाशा में प्रश्न पूछ पाता है? इन प्रश्नों के जवाब पाने के लिए कुछ आकलन के तरीके सुझाई जा रहे हैं आप इनको अपनी जरूरत और संदर्भ के हिसाब से बदल सकते हैं आप उन बदलावों का या अपने बनाई तरीकों का विस्तृत वर्णन जरूर रखें तीन या चार भाशाओं के ओजियो क्लिप बच्चों या बच्चे को सुनवाएं सीखे जा रही भाशा के ओजियो क्लिप को पहचानने के लिए कहें संबंदित भाशा में एक विशेवस्तु पर बातचीत आप सूनाएं या दो बच्चों को रोल प्ले करने के लिए कहें या फिर ओडियो प्ले करें बच्चों या बच्चे को बाचीत की विशयवस्तु बताना है बाचीत की विशेवस्तु बताने पर आप बच्चों या बच्चे से बाचीत में आए ऐसे शब्द और उनके अर्थ बताने के लिए कहें, जिनके आधार पर उन्होंने विशेवस्तु का अनुमान लगाया सुझाई गई विशेवस्तु में से किसी में से आप प्रशन पूछें बच्चे या बच्चा उस प्रशन का उसी भाशा में जवाब दे आप एक संदर्भ का उलेख करें और बच्चों या बच्चे से पूछें कि वो सीखी जाने वाली भाशा में संदर्भ से जुड़ी बातचीत बताएं अच्छा होगा कि ये सभी गतिविधिया पहले पूरी कक्षा के साथ खेल-खेल में की जाएं बच्चों की अनुमान लगा पाने और अर्थ खोज पाने और समझने की ख्षमता को सराहें ये दो कारणों से जरूरी है पहला भाशा की नीव अर्थ में है दूसरा, रोज मर्रा की जिंदगी में बहु भाशिक्ता में सटीक्ता पर जोर ना होकर एक दूसरे को समझने की कोशिश होती है कक्षा में भी हम समझने की कोशिश करें कि बच्चे क्या बताना चा रहे हैं आईए, मिलकर नई भाशाओं से दोस्ती का आनंद लें झाल झाल बच्चता में तूसरे मिलकर ना बम कर दो जो झाल झाल